आगे मेरे मौत का तमाशा देखने अब मुझे लटका देंगे जुमान ऐसी बार आएगी आखे बार आएगी थोड़ी देर लटकदा रहूँगा फिर ये मेरा भाई मुझे निचे उतार देगा फिर आप चर्चा करते घर चले जाओगे खाना खाओगे सो जाओगे तुमारी ये नामर्दान गी बुस्दिली एक दिन इस देश की मौत का तमाशा इसी खामोशी से देखेगी कोच नहीं कहे ना मुझे तुम्हें कोच नहीं तुमारी जिंदगी में कोई फ़रक बढ़ने वाला नहीं अंदेरे में रहने के आदद पढ़िये तुमको गुलामी करने की आदद पढ़िये है पहले राजा महराजों की गुलामी की फिर हंग्रेदों की अब चंगद्दार नेताओं की और गुंडों की धरम के नाम पर ये तुम्हें बैकाते हैं तुम्हें एक दूसरे के गले काट रहे हो काटो काटो उपर वाला भी उपर से देखता होगा तो उसे शरमाती होगी सोचता होगा मैंने सबसे खूबसूरत चीज़ बनाई थी इंसान नीचे देखा तो सब कीडे बन गए कीडे कीडे रेंगते रो रेंगते रो सटे रो और मरो आए और गए खेल खतम क्यों जीए मालूम नहीं क्यों मरे मालूम नहीं कलम वाली भाई क्रांटी लाना चाहती थी कलम के जोर पर काले वर्तमान को खतम करना चाहती थी कौन समझा उसकी बात को सब साले मुर्दें, जिंदा लाचे किसे जगाती हो, मैं जाग गया कुछ अच्छा काम करके जा रहा हूं सुकून है लेकिन जान में रखना तुमारी ये खामोशी कल तुमारे बच्चों के लिए रोना बन जाएगी ये कामिन वाले वर्दी वाले नेता इन्होंने अपना इमान बेच दिया एक दुसरे को जलाते वकित तुमारा इमान कहा गया था भाड में ये पिस्टू जैसा हमारा परोसिमुल आने वाले कल में शायद आपने आपको दुनिया के नक्षे पर देखने पाएगा एक बात भूल रहा है उनके घर में जो रोटी बनते है ना उसका आटा भी विदेश की चक्की से पीस के आता है सालिया अपने खुद के देश में सुईने बना सकते और हमारे देश को तोडने का सपना देखते है वो ये सपना देख सकते क्योंकि उन्हें मालूम है यह मुर्दो का देश है मैं क्यों समझा रहा हूं तुमको, क्यों समझा रहा हूं, पागल हूं मैं, बूस्णा भरा पड़ा है मेरे दिमाग में, क्यों बाते कर रहा हूं इन पधरों से, हसो, हसो, खुश्या मनाओ, क्रांटी की रहा पर एक और कुट्टे की मौत मरने जा रहा है, कल कोई और मरेगा, हमें क्या हम इसी तरह जीते रहेंगे है ना जियो बाई जियो जैसे चाहिए वैसे जियो मैं हिद्रे की जिन्दे की जिना नहीं चाहता ए ला चल चल ला